Everyone, welcome to civil Guru Abhi. आज के इस वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे सोलर सिस्टम के बारे में। ये एक जियोग्राफी का पार्ट है, तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता होना चाहिए कि हमारे सौर मंडल में आठ ग्रह हैं। सौर मंडल में सूर्य और खगोलीय पिंड भी शामिल हैं। इस सौर मंडल में ये एक दूसरे से गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा बंधे हुए हैं। सोलर सिस्टम यानी सौर परिवार में सूर्य आता है, ग्रह, उपग्रह, उल्कापिंड, क्षुद्रग्रह और धूमकेतु आते हैं। सूर्य जो है सोलर सिस्टम के केंद्र में स्थित एक तारा है जो सौर परिवार के लिए ऊर्जा और प्रकाश का स्रोत है। पृथ्वी से इसकी दूरी एक सौ उनचास लाख किलोमीटर है। सूर्य प्रकाश को पृथ्वी में आने में आठ मिनट अट्ठारह सेकंड लगते हैं। सूर्य से दिखाई देने वाली सतह को प्रकाश मंडल कहा जाता है। सूर्य की सतह का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस होता है। इसकी जो अट्रैक्शन पावर है पृथ्वी से 28 गुना ज़्यादा है। परिमंडल, जिसे कोरोना भी कहते हैं, सूर्य ग्रहण के समय दिखाई देने वाली ऊपरी सतह है। इसे हम सूर्य का मुकुट भी कहते हैं। अब सबसे पहले हम सूर्य के बारे में डिस्कस करेंगे, जैसे सन क्या है। सूर्य जो है एक स्टार है, यानी एक तारा है। जो सूर्य की आयु है लगभग पाँच बिलियन वर्ष है। सूर्य में हाइड्रोजन की मात्रा इकहत्तर परसेंट है, हीलियम की मात्रा छब्बीस दशमलव पाँच परसेंट है, अन्य दो दशमलव पाँच परसेंट इसमें केमिकल मिक्सचर्स होते हैं। सूर्य जो है सभी तारों में हाइड्रोजन और हीलियम के मिश्रण को संलयन अभिक्रिया कहा जाता है। सूर्य की पृथ्वी से न्यूनतम दूरी चौदह दशमलव सात जीरो करोड़ किलोमीटर है। सूर्य की पृथ्वी से अधिकतम दूरी पंद्रह दशमलव दो एक करोड़ किलोमीटर है। सूर्य का व्यास लगभग तेरह लाख बानवे हजार है किलोमीटर है। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर आठ मिनट सोलह दशमलव छः सेकंड में पहुंचता है। सूर्य में हल्के हल्के धब्बे को सौर कलन कहते हैं, जो चुंबकीय विकिरण उत्सर्जित करते हैं, जिससे पृथ्वी के बेतार संचार में खराबी आ जाती है। अब हम चंद्रमा की बात करते हैं। चंद्रमा मतलब ये एक छोटा सा पिंड है जो आकार में पृथ्वी के भाग का एक चौथाई भाग है। इसकी उच्चतम चोटी पर्वत का नाम लिबनिटज है, जिसकी ऊंचाई पैंतीस हज़ार फुट है, मीटर में दस हज़ार छः सौ अड़सठ मीटर है। चंद्रमा का जो व्यास लगभग तीन हज़ार चार सौ छिहत्तर है तथा त्रिज्या इसकी एक हज़ार सात सौ अड़तीस किलोमीटर है।
सूर्य के संदर्भ में चंद्रमा की जो परिक्रमा है, जो अवधि लगाता है, इसे साइनोडिक मास या चंद्रमास कहते हैं। चंद्रमा को हम जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है। चंद्रमा के अध्ययन को हम कहते हैं सेलेनोलॉजी। चंद्रमा जो है पृथ्वी की परिक्रमा लगभग 27 दिन 7 घंटे 43 मिनट 15 सेकंड में करता है। इतने ही समय में वो अपने अक्ष पर घूर्णन करता है। यही कारण है पृथ्वी से चंद्रमा का एक ही भाग दिखाई देता है। चंद्रमा की पृथ्वी से औसत दूरी अड़तीस हज़ार चार सौ पैंसठ किलोमीटर है। चंद्रमा और पृथ्वी महीने में दो बार समकोण बनाते हैं। चंद्र ग्रहण हमेशा पूर्णिमा को होता है। जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है तो चंद्र ग्रहण होता है। चंद्रमा पर जुलाई सोलह सौ उनहत्तर में अपोलो सेकेंड अंतरिक्ष यान से नील आर्मस्ट्रांग तथा एडविन अल्ड्रिन गए थे, जिन्होंने पहली बार चंद्रमा की सतह पर कदम रखा। सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी नामक स्थान चंद्रमा पर है। चंद्रमा उतना ही पुराना है जितना पृथ्वी लगभग 460 करोड़ वर्ष पुरानी है। उसके बाद हम ग्रह के बारे में यानी प्लेनेट की पूरी जानकारी अब इसके बारे में देखते हैं। ग्रह जो है उन खगोलीय पिंडों को कहा जाता है जो एक निश्चित मार्ग पर सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। सभी ग्रह सूर्य के पश्चिम से पूरब की ओर परिक्रमा करते हैं, लेकिन जो शुक्र है और, और अरुण इसके विपरीत परिक्रमा करते हैं, पूरब से पश्चिम। सूर्य से ग्रहों की दूरी का क्रम जैसे अब यहाँ पे है बुध है, उसके बाद शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। ये एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन लगभग पूछ लिया जाता है, ग्रहों के आकार घटते क्रम में, उनकी दूरी के क्रम में। तो अगर घटते क्रम की बात करें तो पहले पे बृहस्पति, उसके बाद शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल, बुध। फर्स्ट ऑफ ऑल अब हम बात करेंगे इसमें बुध की। बुध यानी मरकरी। जो बुध है ये सौरमंडल का सबसे छोटा तथा सूर्य के सबसे निकट का ग्रह है। जो बुध है सूर्य की परिक्रमा केवल 88 दिन में पूरी करता है, जो कि सबसे कम समय में, और इसका कोई भी सैटेलाइट यानी कोई उपग्रह नहीं है। इस ग्रह पर वायुमंडल नहीं है, जिससे जीवन संभव नहीं है। पृथ्वी से आकार में ये 18 गुना छोटा है। पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण जो गुरुत्वाकर्षण बल लगेगा वो तीन बटे आठ बुध का गुरुत्वाकर्षण बल है। बुध का जो तापांतर है यानी टेम्परेचर सर्वाधिक 560 डिग्री सेंटीग्रेड है। इसका घूर्णन काल अट्ठावन दशमलव छः दिन है। मेरीनेट यानी इसके 10 बुध के कृत्रिम उपग्रह हैं। उसके बाद हम वीनस यानी शुक्र की जानकारी देखते हैं। ये सौर मंडल का सबसे चमकीला तथा सबसे गर्म ग्रह है। एग्जाम में आपसे पूछ लेंगे कि सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है, तो ये वीनस है। इस ग्रह का तापमान लगभग 500 डिग्री सेंटीग्रेड है। सूर्य की परिक्रमा करने में 225 दिन लगते हैं। शुक्र अन्य ग्रहों के विपरीत दिशा में पूरब से पश्चिम सूर्य की परिक्रमा करता है, अरुण जैसे अरुण करता है। इसलिए सूर्योदय जो होता है, सूर्योदय पश्चिम की तरफ होता है और सूर्यास्त पूर्व में होता है। इस ग्रह के वायुमंडल में लगभग पंचानवे परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड और सी ओ टू की मात्रा होती है। इसमें लगभग तीन दशमलव पाँच परसेंट भाग नाइट्रोजन का है। जो सूर्य है पृथ्वी के सबसे निकट का ग्रह है। इस ग्रह को सांझ का तारा या भोर का तारा कहा जाता है। शुक्र को पृथ्वी की भगिनी यानी ग्रह कहते हैं क्योंकि ये आकार, डेंसिटी यानी घनत्व एवं व्यास में लगभग पृथ्वी के समान है। इसका कोई उपग्रह नहीं है। सूर्य और पृथ्वी के बीच में होने के कारण इसे अंतर्ग्रह की श्रेणी में लाया गया है। तीसरा है पृथ्वी। पृथ्वी की पूरी जानकारी यानी अर्थ, सौर मंडल का एकमात्र ग्रह जिस पर जीवन संभव है। आपसे एग्जाम में पूछ लेंगे, चार ऑप्शन दे देंगे कि सौर मंडल का कौन सा ग्रह है जिस पर जीवन संभव है, तो पृथ्वी। सूर्य जो है सूर्य से दूरी पर या तीसरे स्थान पे है। ग्रहों के आकार एवं द्रव्यमान में इसका पांचवा स्थान पे है। पृथ्वी पर जल की उपस्थिति के कारण ये अंतरिक्ष से नीली दिखाई देती है, इसलिए इसे नीला ग्रह कहते हैं यानी ब्लू प्लेनेट कहते हैं। पृथ्वी पर इकहत्तर परसेंट भाग जल है, उनतीस परसेंट भाग स्थलीय है। यह अपने अक्ष पर तेईस से एक बटे दो डिग्री पर झुकी हुई है, जिससे क्या होता है कि ऋतु का परिवर्तन होता है। यह पश्चिम से पूर्व अपने अक्ष पर 1610 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से 23 घंटे छप्पन मिनट और 4 सेकंड में एक चक्कर लगाती है। पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा दीर्घवृत्ताकार पथ पर उनतीस दशमलव सात दो किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड यानी तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे में पूरी करती है। पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में लगे समय को सौर वर्ष कहते हैं। सूर्य जो है पृथ्वी की औसत दूरी पंद्रह करोड़ किलोमीटर है। तीन जनवरी को पृथ्वी सूर्य के निकट होती है, तब यह दूरी लगभग चौदह दशमलव सात जीरो करोड़ किलोमीटर होती है। इस अवस्था को उपसौर कहा जाता है। पृथ्वी जो है चार जुलाई को सूर्य से अधिक दूरी पर होती है, लगभग पंद्रह दशमलव दो करोड़ किलोमीटर। इस अवस्था को अपसौर कहा जाता है। सूर्य का पृथ्वी पर जो प्रकाश आता है आठ मिनट अट्ठारह सेकंड पर पहुंचता है। यहाँ SSC, CGL, CHSL, RAILWAY के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया कि सूर्य का जो प्रकाश है पृथ्वी पर कितने मिनट में पहुंचता है, तो ये आठ मिनट अठारह सेकंड पर पहुंचता है। तथा जो चंद्रमा का प्रकाश है वो एक मिनट पच्चीस सेकंड में पहुंचता है। पृथ्वी का जो सबसे निकट का तारा सूर्य के बाद प्रॉक्सिमा सेंचुरी है, जो पृथ्वी से लगभग चार दशमलव दो दो प्रकाश वर्ष दूर है। पृथ्वी का विषुवतीय व्यास बारह हज़ार सात सौ छप्पन किलोमीटर है और जो ध्रुवीय व्यास है बारह हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर है। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। अब हम मार्स यानी मंगल की पूरी जानकारी देखेंगे। जो मंगल है, मंगल को लाल ग्रह कहा जाता है। मंगल का जो लाल रंग वहाँ मौजूद आयरन ऑक्साइड की अधिक मात्रा के कारण है। मतलब जो लाल ग्रह है इसमें आयरन ऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा है। यह अपने अक्ष पर 25 डिग्री के कोण पर झुकी झुकी हुई है, जिसकी वजह से मौसम में परिवर्तन होता है, चेंजेज आते हैं। मंगल ग्रह का अक्षीय झुकाव तथा दिन का मान लगभग पृथ्वी के समान है। यह अपनी धुरी पर पृथ्वी के समान 24 घंटे 6 मिनट पर एक चक्कर लगाता है। मंगल ग्रह जो है छः सौ सत्तासी दिन में सूर्य की परिक्रमा करता है। इस ग्रह के वायुमंडल में पंचानवे परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू, दो से तीन परसेंट नाइट्रोजन और दो परसेंट आर्गन गैस है। मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं, एक फोबोस है, एक डीमोस है। सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी ओलिम्पस मेसी है, जो कि इसी ग्रह पे है। मंगल ग्रह पर सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत निक्स ओलंपिया है, जिसकी ऊंचाई माउंट एवरेस्ट से तीन गुना ज़्यादा है। हम आगे अब बात करेंगे jupiter की, बृहस्पति की। बृहस्पति जो है, आपसे एग्जाम में पूछ लेंगे कि सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो बृहस्पति जो है वो आकार यानी साइज की दृष्टि से सबसे बड़ा ग्रह है तथा सूर्य से दूरी के क्रम में पांचवां स्थान है। मतलब अगर सूर्य से देखा जाए तो ये पांचवां है, लेकिन अगर आकार में देखा जाए दृष्टि से तो ये सबसे बड़ा ग्रह है। ये पृथ्वी से लगभग तेरह हजार सॉरी तेरह सौ गुना अधिक बड़ा है। ये ग्रह अपनी धुरी पर सबसे तेज़ी से घूमता है। यह लगभग नौ घंटे पचपन मिनट यानी लगभग दस घंटे में अपनी धुरी पर चक्कर लगाता है। बृहस्पति को सूर्य की परिक्रमा करने में लगभग ग्यारह वर्ष नौ महीने यानी टोटल लगभग आप मान सकते हैं अप्रॉक्सीमेट बारह वर्ष लगते हैं। इस ग्रह के वायुमंडल में हाइड्रोजन, हीलियम की अधिकता अधिक है। बृहस्पति के लगभग सोलह उपग्रह हैं, जिसमें गैनीमीड सबसे बड़ा उपग्रह है, जो कि ये पीले रंग का है। अब हम आगे शनि की पूरी जानकारी देखते हैं। ये ग्रह आकार में दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इसके चारों ओर एक छल्ला यानी वलय पाया जाता है, जो इसकी प्रमुख पहचान है। इसका रंग पीला होता है। टाइटन एक ऐसा उपग्रह है जिस पर वायुमंडल एवं गुरुत्वाकर्षण दोनों पाए जाते हैं।
शनि ग्रह सूर्य की परिक्रमा 29 वर्षों में करता है। इसका घनत्व सबसे कम है, पृथ्वी से लगभग 30 गुना कम। इस ग्रह को लाल दानव भी कहा जाता है। शनि के सबसे अधिक 30 उपग्रह हैं, इसलिए इसे गैलेक्सी लाइक प्लेनेट्स भी कहा जाता है। टाइटन इसका सबसे बड़ा उपग्रह है, इसका आकार लगभग बुध के समान है। अब हम यूरेनस अरुण की जानकारी देखेंगे। ये जो ग्रह है आकार में तीसरा बड़ा ग्रह है तथा सूर्य से दूरी में सातवें स्थान पे है। अरुण ग्रह की जो खोज सर विलियम हर्शेल ने 13 मार्च सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी को की थी। अरुण ग्रह शुक्र की तरह पूरब से पश्चिम की ओर घूमता है। ये सूर्य की परिक्रमा चौरासी वर्ष में करता है तथा इसका घूर्णन काल 10 से 25 घंटे है। अरुण ग्रह में शनि की तरफ चारों ओर वलय पाए जाते हैं, जिनके नाम अल्फा, बीटा, गामा, डेल्टा और इप्सिलॉन हैं। इसके 21 उपग्रह हैं, जिसमें कुछ प्रमुख हैं। मिरांडा हो गया, एरियल हो गया, ओबेरान हो गया, टाइटेनिया हो गया, कार्डेलिया हो गया, ओफेलिया ईटीसी। और ये अपने अक्ष पर इतना झुका हुआ कि लगभग बयासी अंश पे लेटा हुआ दिखाई देता, इसलिए इसे लेटा हुआ भी ग्रह कहा जाता है। इसका जो आकार है पृथ्वी से चार गुना बड़ा है, लेकिन इसे हम बिना दूरबीन के नहीं देख सकते। मीथेन गैस की अधिकता के कारण यहाँ पे इसका रंग हरा है। अब हम नेपच्यून वरुण की जानकारी देखेंगे। इस ग्रह की खोज 1846 ईस्वी में जॉन गाले ने की थी। ये ग्रह जो है सूर्य से सबसे दूर आठवें स्थान पर स्थित है। ये सूर्य की परिक्रमा एक वर्ष में पूरा करता है। ये पीले रंग का दिखाई देता है क्योंकि वायुमंडल में, एटमॉस्फेयर में ammonia, hydrogen, methane, nitrogen gas की अधिकता है। इसके आठ उपग्रह हैं जिसमें ट्राइटन एवं नेरेड प्रमुख हैं। अब जैसे कुछ चीज़ें इसमें और कॉमन चीज़ें हैं, जैसे कि एस्ट्रॉइड किसे कहते हैं। मंगल और बृहस्पति ग्रहों के बीच स्थित अनगिनत जो जितने भी सूक्ष्म पिंड को क्षुद्र ग्रह या अवान्तर ग्रह कहते हैं। इसके आगे हम बात करेंगे कि मेट्राइट क्या होता है, यानी उल्का पिंड। मतलब वह धूल और गैस के पिंड होते हैं जो पृथ्वी के निकट से गुजरने पर पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण आकर्षित होकर गतिमान हो जाते हैं और स्वयं चमकने लगते हैं। तो दोस्तों, ये एंड है इस वीडियो का। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।